हेलो माई दियर स्टुडेंट्स वेलकम तू अलाफ यू इन और उनलाइन क्लासिस मैसल फिमान सुमिस्रा स्टुडेंट्स हम जैसा की चैफ्टर डू बढ़ रहे हैं फिजिक्स का लॉज फोर्शन लॉज अफ मोशन के बारे में पढ़ रहे हैं और इसमें हम लोगों ने जो पहले मोमेंटम और फोर्स पर अधारित है कि हम जब पढ़ लेंगे कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम फिर हम उस पर कुछ आधारित निमेरिकल करेंगे तो जो आज का टॉपिक है वो निमेरिकल है कुछ इंपॉर्डेंट निमेरिकल मैं आपको यहां पर कराऊंगा जो ड nationlyton ऐसकर झाल और तो फार का आफ टू हंड्रीट्गाम e dış हुए-द्रीट या निना वाट कर्स अभी हाइज पार आपर सेकेंड। और दीट की पर शूह,ट रहा है लोग है उसका वीट इतना है 200 घ्राम समये कैनल में पर सेकंडू क्या सुवाराइब 7 कट्राइब पर और कि दिए मार इसे लिए जया है मांस कितना दिया है 200 ग्राम्स हमें पहले इसको किसमें करना होगा गजी में कनवर्ट करना होगा एक वैल्यार रखेंगा वही तो हम उसका यूज कर लेंगे इसको क्या कर लेंगे मास को चेंज कर लेंगे किसमें केजी में उसके लिए हम लोग क्या करेंगे 1000 से डिवाइड करने पर क्या होगा तो जाएंगे तो क्या पचाएगा ट्वेंटी अपॉंट ने ऊपर तो आपका टू बचाएगा नीचे 10 इसे आप 0.2 निक सकते हैं के जाएं तो मास आपका इतना है अच्छा वेलोसिटी कितना दिया है वेटी स्पेट दिया है हमें 5 मीटर पर सेकेंड तो मोमेंटम पूछ तरहाएं निकालनेखो कि पूछ रहा है मोमेंटम चलिए मॉमेंटम का पॉर्मूला क्या है यार चारीए मास इंतु वेलोसिटी मास इंटू मेलोसिटी होता है इकी नहीं अच्छा ठीक है हमारे पास दोनों वैल्यो आइस भी और वेलोशती की वी वैल्यू है रग दिया ज क्लास कितने डैसिमल का मल्टिपलाई फोर्थ क्लास से सिखाए जाता है ना के जी मीटर पर सुखें ये इस कांग से इसको जंदी से आप लिखे तो कि ये आपके लिए पाफी यूस्पल होने वादा है चेक है चली आपने कर लिया होगा कि नेक्स्ट क्वेशन में मूव करते हैं एक स्क्रीण पर देख सकते हैं कि इस मोमेंटम से रिलेटीड क्वेशन है कि वोट इस दा चेंज इन मोमेंटम what is the change in momentum of a car weighing 1500 kg what is the change in momentum of a car weighing 1500 kg when it's when it's speed when it speed increases from 36 kilometer per hour when its speed increases from 36 kilometer per hour to 72 km per hour uniformly uniformly okay question यह कह रहा है कि हमारे पास क्या है एक car है जिसका weight कितना है लगवा 1500 kg है यह पहले क्या कर रहा है 36 km hour से 72 km per hour की speed को अटेंड कर रहा है ठीक है तो ऐसे में क्या करना है चेंज in momentum calculate करना है चेंज in momentum calculate करना है तो चलिए लिखते हैं बारी-बारी से given जो बाते पहले given है वो लिक लेना चाहिए इससे हमारा confusion दूर हो जाता है मास of car कितना दिया है वेटे आप देखें आपने कॉपी में लिखा होगा 1500 kg kg में दिया है तो कोई दिक्कात ही नहीं हमें चेंज करने की ज़रुवर्ट नहीं अब कार क्या है इसकी इनिश्यल विलॉसिटी कुछ और है फाइनल कुछ और तो पहले इनिश्यल विलॉसिटी कि लिखा जाए कि आप और कि आप यह स्पीड लिखा तो स्कूद है निशील उतना है इसकी 36 पराद और और फाइनल स्ट्रीट जो आफ्टर संटाइम होने वाला है वो है आपका कितना 72 किलमेटर पर आप हमें जो निकालना है में निकालना है डिल्टा पी कि यहां पर चेंजिन मोमेंटम करेंगे करके भी बताया था आज फेट से बता रहा हूं कि डिल्टा पी इस इक्वर्ट होता है पी टू माइनस पीटू मतलब फाइनल मोमेंटम मतलब इनिशल मोमेंटम किया फार्मुला होता है मोमेंटम क्या फॉर्मूला होता है मास इंटू घुलॉसिटी उधर इनिशल मोमेंटम की बात करें तो पार करें फाइनल की तो वी टू ले जिए अब बाई बॉडी का मास को चेंज रही हो क्योंकि सेंट दिया है तो आप क्या कर लीजिए इससे आप mv2-mv1 कर लीजिए बस क्या करना है वैल्यू रखतीजे अब देखें वैल्यू रखेंगे तो आपको यहां भी 1500 यहां भी 1500 रखना पड़ेगा कैलकुलेशन से बचने के लिए हम लोग क्या कर ले रहे हैं यहां पर मतला थोड़ आसा कम रास्त करना पड़ेगा यह वी 2-1 कर दीजिए और यहां को में कितना है आपका 1500 बदिया वी 2 कितना है इसको क्या कर दें मुल्टिपलाई कर दें कि आता है बहुत दो जीरो तो पहले आजाएंगा आप कैसे कर देंगा यहां जल्दी सिक्टे रहा हूं इसके नाइन नाइटी नाइन हो जाएगा फिटीन रिजा फोडिफाइव और फोडिफाइव में नाइन एड़ कर देंगे तो फिफ्टी पोर आ जाएगा अब याद रखिएगा कि यहां पर जो हमने वैल्यू रखी है वो किलो मेटर पर आउर में रखी है तो आप क्या करें इसको आप यहां पर ही 36 और 42 72 को क्या कर लीजिए किलो मेटर पर आउर में चेंज कर लीजिए कैसे करना है मैंने आपको बताया है कि 18 x 5 से कम मुल्टिप्लाई करना है 5 x 18 से मुल्टिप्लाई कब करना है बहुत अच्छे से बहुत सीरिसली हमने जब इस दिन जाता है करने को आप करिये चलिए इसको कर लीजिए जल से कर दो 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 कि अपने अपने भी प्लिया होगा है आप चलते हैं कुछ पोर्स पर अबारी तुमेरिकल करते हैं प्रेशन संग वेजरांड पोर्स पॉर्स पॉंसेट कर दो कि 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 अप्ट चलिए अब जो क्वेशन है प्रोड़न पहले चोड़े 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 बड़े प्रेशन करते हैं फिर टब क्वेशन करेंगे वाट फोर्स प्रोस तृड़ उससे फोर्स पास्रायरर थे नं लोर्स प्रोड़ें पार्छिए 6 kg ठीक है 6 kg question क्या कह रहा है बेटे question यह कह रहा है कि हमें क्या करना है force लगाना है किसी object पे और force जिस object पे लगाए जा रहा है वो है 6 kg और उसका acceleration जो produce होना है वो 4 meter per second square recording to question है ना तो पूछ रहा है कि वो force का amount कितना होना चाहिए तो question देखिए क्या दिया है है आपको manstore है कितना दिया है मास कितना दिया है 6 kg दिया है अच्छा एक्सिलरेशन भी दिया है ओर मीटर पर सेकर्ट द्सकूरर 4 अब आप से पूछ गहारा है बेटे force पूछ रहा है पूछ रहा है Maas into acceleration होता है जिस कि नहीं आपको याद होना चाहिए बताया है न्यूटन यह क्या आगया वैल्यू जैसे भाई आपका लेक्ट कर लिए आपने अब क्वेशन क्या कह रहा है हमारे पास एक कार है जिसकी 10 सेकेंड में स्टार्डिंग फ्रॉम रेस्ट मतलब सुरू में वो क्या है रुका हुआ है और जै इसनी हो गए थर्टी मीटर पर सेकेंड हो गई तो इसके बात की पूछ रहा है कि अगर मास 1500 केजी है तो हमें यह निकालना है कि इस फोर्स कितना होने वाला है तो अब देखिए हमारे पास क्या गिबन है और क्या पूछ रहा है इन दोनों की बातेों को हमें प्रॉमूला लगा सकते हैं कि हाँ ये लगाएंगे बेटे तो बिएसें का आँसर आएगा मतलब ना ड़े रहे हौई मास कितना दे रहें है 1500 kg मास नेॉट कितना दे रहें 15100 kg दे दिया अच्छा- vowel सुछ को से के ली और सेकैंट गद्व बढ़न которую कितना बैं कि बढ़ना विलope u उक्वेस्टिन ए रहें 0 में बैटे desert 7 ऐन 10 सेकंट बाट एक дома कि तो जा दो यहाएं 30 meter per second ठीक है तो final velocity कितनी दे रहे हैं 10 meter per second I'm sorry 30 meter per second और इसमें जो time लग रहा है ती लग रहा है 10 seconds and question में पूछ रहा है कि required force कितना होने वाला है अब बताओ आपके फोर्स का फॉर्मूला आपको अगर याद हो आपको याद होना चाहिए कि मास इंट्यू एक्सिलरेशन होता है तो मास तो दिया है पेटे 1500 kg हां सर दिया है बट एक्सिलरेशन नहीं दिया लेकिन इक्सिलरेशन याद करिए उसमें ऐसे एक्सिलरेशन निकालना होगा क्यों क्यों क्या कर सकते हैं अगर आपको प्रॉब्लम है कौन सा यूज करेंगे बेटे पहले तीनों को लिख लेना चाहिए तो पहला है B is equal to U plus A T, दूसरा क्या है S is equal to U T plus half A T square याद है न तीक है और तीसरा क्या है B square is equal to U square plus 2 A S व luck क्या निकालना है आपको निकालना है ए 4 इसमें मैं sorry शुद्पिछ क्या सालाएं अच्छा पीड 3 ट्रिग और 3-2 यहां पर है इसमें तो भी नहीं और भी है तो यू नहीं तो इसका दूसरा यूज भी नहीं है क्योंकि बेटे इसमें S है, distance नहीं निकालना नहीं, acceleration निकालना है, that is why we will choose the first equation of motion and which is V is equal to U plus AT, okay, values put कर दिया जाए, V आपका कितना है, 30 है, रग दिया, U कितना है बेटे, you can see U is 0, A कितना है, acceleration हमें calculate करना है, time is given in 10 seconds, okay, चलिए, अब हम देखे, 8, A into 10 is equal to 30, A is equal to 30, A कितना हो जाएगा बेटे, हम तेम यहां पर A के साथ multiply में है, उदर जाएगा, divide में हो जाएगा, calculate कर लेंगे, तो कितना हो जाएगा, 3, and acceleration का unit होता है, meter per second square, acceleration की value कितनी आ गई, 3 meter per second square, now we will calculate the amount of the force according to the formula, F is equal to MA, okay, बच्चे, now, force is equal to mass into acceleration, force हमें calculate ही करना है, mass क्या है हमारा, mass हमारा 1500 kg है, और acceleration हमारा कितना है, 3 meter per second square, 3 meter per second square, तो 3 रख दिया, अब इसको जब solve करेंगे, तो 15 into 3 कितना होने वाला है, 4500 newton, तो this is the answer of this question, okay, बच्चे, तो आज के इस वीडियो में इतना ही, जब हम नेक्स वीडियो में मिलेंगे, तो और numerical करेंगे, और आप भी अपने से numerical करेंगे, जो ना आए, आप मेरे से पूछिए, आप WhatsApp पे मेरे question बेज दीजिए, और आपका solution उसी दिन आपको मिल जाएगा, ठीक है, तो numerical लगाते रही जब तक आप numerical physics में नहीं करेंगे, तब तक आपको दिख्कत आने वाली है, okay my dear students, I hope all of you, आप सही होंगे, और घर पे रहके पढ़ाई कर रहे होंगे, चले आज के लिए इतना ही, thank you very much